नमस्कार फ्रेंड्स, ड्राई हेयर्स यानी कि सूखे बाल। सूखे बाल, स्प्लिट एंड्स, कितना भी तेल लगा लो, कितनी भी मालिश कर लो, वो उनमें से ड्राइनेस नहीं जाती है। तो चलिए इसका मैं कुछ होम्योपैथिक ट्रीटमेंट बताती हूँ आज आपको। सबसे पहले जो इसमें मेडिसिन आती है वो है नेट्रम म्यूर। नेट्रम म्यूर उन लोगों में दी जाती है जो कि बहुत रिजर्व्ड नेचर के होते हैं, वीपिंग टेंडेंसी उनमें बहुत ज़्यादा होती है और इसके साथ साथ उनके सिर में जगह जगह ड्राई पपड़ी जमी रहती है और वो पपड़ी अगर हम उतारते हैं तो नीचे से बहुत रफ़ एरिया निकलता है और डेंड्रफ ऐसे ऐसे करें तो डेंड्रफ झड़ता है। तो इस केस में हम नेट्रम म्यूर देते हैं। अगर आपके बाल ड्राई हैं और ड्राई के साथ झड़ भी बहुत ज़्यादा रही हैं तो लाइकोपोडियम दे सकते हैं। अगर सिर पे बाल कम होते जा रहे हैं, बैल्डनेस होती जा रही है, गंजापन होता जा रहा है और सिर इतना रूखा हो गया है कि आपको उसकी वजह से खुजली किसी भी वक्त बंद नहीं होती है, तो हम थूजा ओरिएंटालिस दे सकते हैं। अगर आपका सिर बहुत ज़्यादा ड्राई है, ड्राइनेस के साथ हेयर फॉल भी है और हेयर फॉल के साथ आपकी प्री मैच्योर वाइटनिंग हो रही है हेयर की या मैच्योर वाइटनिंग भी हेयर की हो रही है, तो आप जॉबोरैंडी मदर टिंचर यूज़ कर सकते हैं। Last medicine but not the least is silicea. Silicea लेने से आपके जो हेयर ब्रिटल हो गए हैं, पतले हो गए हैं, रूखे हो गए हैं, उनमें एक स्ट्रेंथ आती है और ये ड्राइनेस जो है साइलीशिया हेयर्स की कम कर देती है, क्योंकि ये other part of the body से न्यूट्रिएंट्स लेके आपके जो हेयर फॉलिकल्स हैं उनको एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करती है। तो ये कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन्स हैं जो कॉमनली यूज़ की जाती हैं ड्राइनेस ऑफ हेयर्स के केसेस में, हेयर फॉल के केसेस में। I think मेरी ये पोस्ट आपके लिए हेल्पफुल होगी। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। For further inquiry go to our website homeoblessing dot com. Thank you.